सवाल यह है कि आप करें यही दुकान असली है और बाकी दुकान जो है चल नहीं है नकली आप नहीं कह रहें लेकिन चल रही है असली स्थान यहीं है यह मैंने कब कहा कि यह असलिए है आपने कहा ना अभी आप धिरेंदर कृष्ण शास्री पर चुपी साथ गए देखिए चैलेंज भी आपने नाम लिया है ऐसे पर्चा बना ले वाले मद्ध प्रदेश में और उत्तर प्रदेश से लगी हुई सीमाय पर मद्ध प्रदेश से पांसो अठाइस लोगों से ज़्यादा लोग पर्ची बनाते हैं तो हमारे लिए तो सभी सरकार है परंतु सत कोई ही इस्थापित रहे तो सनातन अमर रहेगा सवाल का जवाब सीधा सीधा दो यह बताइए आप कि दूद क्या है पानी क्या है पर्ची असली कहा है और नकली क्योंकि जो जाए वो सही दुकान पर जाए कि यहाँ पर यहाँ पर शर्तिया इलाज होता है तो वह वहीं जाए वह कहा है दूसरी जगे क्यों जाए मैं यही कहना चाहता हूँ जब सासन एबं प्रसासन सुना जी सासन एबं प्रसासन गुरुजी गुरुजी माफी चमा जी मैं कह रहा हूँ यह सही है तभी तो बुलाया है आपने आप लोग बैठे हैं और इसे सामने बैठे हैं बोल रहे हैं मैं डाक्टर नेलिम पत्रपाथी देखे मैं फ्रपुना कहना चाहता हूँ मेरे पास कितना समय मुझे आप लोगों के द्वाय निर्धार थे हम अपनी बात को काटना नहीं चाहते ना मैं अपनी बेहन की बात काटना चाहता हूँ ना मैं आपकी बात करना चाहता हूँ क्योंकि जो जैसा देखेगा जो जैसा सुनेगा वो उसा ही मान लेता हैं इसलिए मैं यह नहीं किना न चाहता हूं कौन असली कौन न угलिया उसका परेक्षाण होना चाहिए सासन प्रसासन को समस्त विशाय की विश्यसरकों को विद्वानों को एक मंच पर आ करके लेकिन चमतकारों और इसे बातों को कसोटी पर कसेगा कौन आप भी चमतकार की बात करते हैं आप कहते हैं मैं मन पढ़ लेता हूं वो भी कहते हैं मैं मन पढ़ लेता हूं मारा जी इसी पर सवाल जोड़ देता है पर सड़क पर सरकार जो तमाम वो जो हाशिये पर लोग है उनके लिए काम करें कि आपके लिए कानून बनाएं कि वो लोग जो हैं वो जो असली दुकान खुलें उन्हीं के लिए कानून बनना चाहिए जब अभी कोरणा आया तो अच्छे मंदर याद आगे अच्छे चलता रहा और लोगों ने ऐसे ऐसे आफशार ग्रण किये हैं जो उनके कहीं रिकॉर्ड में नहीं था कि वैक्सी जाएगा